बीच एक और बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, चुनावी बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला आया है। जी हां, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अहम फैसला है। Electoral bond की योजना असंवैधानिक, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यह बड़ा फैसला कहा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड पर आज से रोक लगाई है। तो देखिए, लोकसभा चुनाव से पहले कहा जा सकता है ये बड़ा फैसला, Electoral bond आरटीआई का उल्लंघन है, ये कहा गया है। जनता को राजनीतिक दलों की फंडिंग जानने का हक है और इसी पर रोक लगी है। चुनावी बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट का ये अहम फैसला आया है। वहीं हमारे वरिष्ठ सहयोगी प्रभाकर मिश्रा लाइव जुड़ चुके हैं। प्रभाकर, लोकसभा चुनाव से पहले कहा जा सकता है एक बड़ा झटका, क्या समझे इस फैसले को?
देखिए, निश्चित तौर पर ये आ, एक बहुत बड़ी खबर है भारतीय चुनावी प्रक्रिया और भारतीय लोकतंत्र के लिए, इसलिए कि Electoral bond जब से आया था तब से इसको लेकर गंभीर आरोप लग रहे थे कि किस तरह से कॉरपोरेट, तमाम कॉरपोरेट ग्रुप्स हैं वो चंदा देते हैं और उस चंदे का किस तरह से मिसयूज हो सकता है और चुनावी प्रक्रिया प्रभावित हो रही थी। इसी तरह की बात कही गई थी आ, सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में ये बात कही गई थी, इस आधार पर कही गई थी कि जो चुनावी Electoral bond है, जो स्कीम था, उस स्कीम में कोई भी पार्टी, कोई भी व्यक्ति किसी पार्टी को चंदा दे सकता था और उस कौन चंदा दे रहा है, कितना दे रहा है, उसमें गोपनीयता का प्रावधान था। सरकार इस योजना का बचाव कर रही थी ये कहते हुए कि ये योजना चुनाव प्रबंधन में, देश के चुनावी प्रक्रिया में पारदर्शी तरीके से चंदा देने की एक प्रक्रिया है।
हम्म।
लेकिन इस आधार पर इसका विरोध किया जा रहा था कि इसमें जो गोपनीयता का प्रावधान है कहीं ना कहीं भविष्य में भ्रष्टाचार की तरफ जाता है, ले जाता है।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने ये बात, इस बात को माना है कि चुनावी प्रक्रिया जो है, जो Electoral bond में जो गोपनीयता का प्रावधान है वो गलत था और मतदाताओं को यह जानने का अधिकार है कि वो जिस पार्टी को वोट दे रहे हैं उनको पैसा कहां से आता है, उनका पैसा, उनको कौन पैसा देता है, उनकी फंडिंग कहां से होती है।
जी।
ऐसे में गोपनीयता का जो प्रावधान है वो गलत था। और इन तमाम आधारों के बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक बात और कही कि सरकार ने कहा कि चुनाव प्रक्रिया में आ, काले धन के दुरुपयोग को रोकने के लिए ये Electoral bond एक स्कीम है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसके अलावा भी और भी तरीके हो सकते थे, और भी तरीके हो सकते हैं, केवल Electoral bond ही तरीका नहीं है जो चुनाव में धन बल को रोक, रोकने के लिए काफी है। तो इस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने सर्वसम्मति फैसले में यह कहा है कि इलेक्ट्रोल, Electoral bond की स्कीम असंवैधानिक है और इस तरह से स्कीम को सुप्रीम कोर्ट ने असंवैधानिक कर दी, करार दिया है, उसे रद्द कर दिया है। और साथ ही साथ कोर्ट ने यह भी कहा है कि Electoral bond एसबीआई से खरीदा जा, जा रहा था, स्कीम में यह प्रावधान था। तो कोर्ट ने यह भी कहा है कि अब तक जितने भी डोनेशंस गए हैं, जो भी बॉन्ड खरीदने के बाद किसके कितना फंड खरीदा है, इसके बारे में एसबीआई तमाम जानकारी अपनी वेबसाइट पर सार्वजनिक करे। तो इसको अगर इस तरह से कहें कि देश की लोकतंत्र के लिए, चुनावी प्रक्रिया के लिए एक बहुत बड़ी खबर है, इसलिए कि आरोप गंभीर थे।
हम्म।
आरोप यह था कि एक ही पॉलिटिकल पार्टी को जो सत्ता में है उसे ही मैक्सिमम चंदा मिल रहा था। जाहिर सी बात है, कोई भी कॉरपोरेट ग्रुप उसी को चंदा देता है जिसको जीतने की आ, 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 का अंदेशा होता है, आ, उसे भरोसा होता है। और ऐसे में जो रिकॉर्ड्स हैं, जो आंकड़े हैं, बताते हैं कि एक ही पार्टी यानी बीजेपी को ही सर्वाधिक फंड मिल रहे थे।
बिल्कुल।
तो सेटबैक है केंद्र सरकार के लिए, सेटबैक है बीजेपी के लिए। और आ, इस तरह से कहें, और एक बात और मैं कह दूं कि जब से फैसले की कल शाम से हमने खबर चलाई, हम खबर चला रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट Electoral bond को लेकर फैसला सुनाने वाला है, बहुत लोग अनुमान लगा रहे थे और बहुत लोगों का अनुमान था कि शायद सुप्रीम कोर्ट इस मामले में दखल इस तरह का फैसला नहीं दे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने चौंका दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चुनावी चंदा Electoral bond की स्कीम संविधान के खिलाफ है। तो इस तरह से ये बीजेपी के लिए भी सेटबैक है, सरकार के लिए सेटबैक है।
हम्म।
और निश्चित तौर पर जो लोग ये आरोप लगा रहे थे, जो ये बातें कह रहे थे कि चुनावी चंदा की स्कीम है वो एक ही पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए लाई गई थी, तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने उसे अंडरलाइन किया है। तो ये बहुत बड़ी खबर है।
बिल्कुल, बहुत बड़ी खबर और चुनाव के पहले इस तरह से फैसला आना अपने आप में बड़ी बात है। आप प्रभाकर, इससे यह भी तय है कि आने वाले वक्त के लिए एक पारदर्शिता जरूर आ जाएगी, क्योंकि अब ये समझिए कोर्ट का भी ये मानना है कि देखिए जनता को हक है जानने का कि कहां से कितनी फंडिंग होती है।
देखिए, निश्चित तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि Electoral bond scheme जो है वो जाने, नागरिकों को जो जानने का अधिकार है, राइट टू नो, और अनुच्छेद उन्नीस एक अ में जो जो अधिकार है वहां पर उस दोनों के खिलाफ है। और एक बात इसमें मैं और जोड़ दूं कि अटॉर्नी जनरल जो सरकार के सबसे बड़े विधि अधिकारी होते हैं, देश के सबसे बड़े विधि अधिकारी होते हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में बात कही थी कि नागरिकों को जानने का अधिकार तो है, लेकिन सब कुछ जानने का अधिकार नहीं है।
हम्म।
और इस आधार पर उन्होंने Electoral bond के गोपनीयता के प्रावधान का बचाव किया था।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने सरकार और अटॉर्नी जनरल के उन दलीलों को खारिज कर दिया। अटॉर्नी जनरल ने जो बात कही थी, देश के सबसे बड़े विधि अधिकारी ने जो बात कही थी कि नागरिकों को जानने का अधिकार है, लेकिन Electoral bond किसको जा रहा है, किसके लिए, सब कुछ जानने का अधिकार नहीं है, कोर्ट ने उसे नहीं माना है। यह छोटी बात नहीं है, इसे इसे इस तरह समझा जा सकता है कि अटॉर्नी जनरल देश के सबसे बड़े विधि अधिकारी हैं, जो एक ऐसे ऐसा पद होता है जो संसद का सदस्य नहीं होते हुए भी जाकर संसद को संबोधित करता है।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट को के जजों को किसी मामले में राय लेनी होती है तो अटॉर्नी जनरल से राय ली जाती है। सरकार को किसी क्रूशियल मामले में आ, कोई संवैधानिक संकट की स्थिति में राय लेनी होती है तो अटॉर्नी जनरल की राय ली जाती है। और उसी अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में कही वो बात कही जो सरकार के पक्ष में थी कि गोपनीयता का जो प्रावधान है Electoral bond में वो सही है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं मिस्टर अटॉर्नी जनरल, हालांकि ये बात उन्होंने ऐसे नहीं कही है, कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल की उन दलीलों को, सरकार के उन दलीलों को कि खारिज कर दिया, ये कहते हुए कि मतदाताओं को यह जानने का अधिकार है कि सरकार के पास पैसा कहां से आता है और कहां जाता है।
हम्म हम्म।
अगर उनको यह जानने का अधिकार है तो पॉलिटिकल पार्टी के पास पैसा कहां से आता है यह जानने का अधिकार है। क्योंकि अगर वोटर को यह पता हो, नहीं होगा कि वो कहां उस, उसको, वो जिस पार्टी को वोट दे रहा है उसको पैसा कहां से आता है, तो उसके साथ अन्याय होगी। दूसरी बात, कोर्ट ने एक बात और कही है कि अगर पॉलिटिकल पार्टी आज, अगर कोई कॉर्पोरेट ग्रुप, कोई कंपनी, कोई व्यक्ति किसी पॉलिटिकल पार्टी को चंदा दे रहा है तो कल में अगर कल को वो पार्टी सरकार में आती है, सत्ता में आती है, तो क्विड प्रो को होता है कि बदले में काम कर, काम कराना, बदले में अपने मन माफिक नीतियां बनवाना, अपने फेवर में कोई फैसले लेना, ऐसा कर, किया जा सकता है, ऐसा हो सकता है।
जी। हम्म।
और सुप्रीम कोर्ट ने इन तमाम आधारों पर Electoral bond scheme को रद्द कर दिया है।